ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम जीवन का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि जीवन का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जीवन का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, जीवन का विलोम शब्द मरण या मृत्यु होता है। जीवन का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, जीवन के बारे में हम सभी जानते हैं। जब हार्ड मांस का बना पुतला हिलने लगता है तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर जीव का प्रवेश हो चुका है। इसी को जीवन कहते हैं। और जीव जीवन से अलग होता है। जीव एक प्रकार का विचार और भावनाओं का संग्रह होता है, जबकि जीवन जीव के कारण पैदा होता है। मरण या मृत्यु का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, जीवन का उल्टा मरण होता है। मरण का मतलब जब यह शरीर इस लायक नहीं रह जाता कि जीवन को थाम सके, तो जीवन अपने आप ही इस शरीर को छोड़ देता है, तो यह मरण होता है। मतलब यह है कि जब आपका शरीर आत्मा को धारण नहीं रख पाता है तो मौत हो जाती है। ओशो के बारे में तो आपने सुना होगा। ओशो ने खुद को मौत सिखाने वाला बताया था। उन्होंने कहा था कि सब लोग जीवन जीने का ढंग सीखते हैं, लेकिन मैं मौत सीखता हूँ, और जो मौत को सीख लेता है उसे जीवन जीने का ढंग तो अपने आप ही आ जाएगा। इस तरह से जीवन का विलोम शब्द मरण या मृत्यु होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।